पीटन फॉकुहार पानी से 20 फीट ऊपर एक रेल पुल पर खड़ा है। उसकी कलाइयाँ उसकी पीठ के पीछे बंधी हुई हैं और उसकी गर्दन के चारों ओर एक फंदा है जो ऊपर एक बीम से बंधा हुआ है। उसे ढीले तख्तों पर रखा गया है जिन्हें एक अस्थायी मंच बनाने के लिए ट्रेन की पटरियों के क्रॉसस्टीज पर बिछाया गया है। उत्तरी सेना के दो सैनिक, एक सार्जेंट और एक कप्तान ने तुरंत उसे घेर लिया, फांसी की प्रतीक्षा कर रहे थे। उनके अलावा सशस्त्र प्रहरी चौकस खड़े हैं। पुल एक तरफ जंगल से घिरा है और नदी के उस पार खुला मैदान है जो एक छोटी पहाड़ी को रास्ता देता है जिस पर एक छोटा किला बनाया गया है। वह अपनी वर्तमान स्थिति के विकर्षणों को दूर करने और अपनी पत्नी और बच्चों के विचारों पर अधिक ध्यान केंद्रित करने के लिए अपनी आँखें बंद कर लेता है। उसे अचानक एक तेज धात्विक घंटी सुनाई देती है, ये ध्वनि उसकी घड़ी की टिक टिक की प्रतीत होती है। अपनी आँखें खोलकर और पानी में फिर से झांक कर फौकुहार कल्पना करता है कि वह अपने हाथों को मुक्त कर रहा है, फंदा हटा रहा है और धारा में गिर रहा है, तैरकर आज़ादी और अपने घर की ओर जा रहा है, जो दुश्मन की सीमा के बाहर सुरक्षित रूप से स्थित है। ये विचार फौकुहार के दिमाग में तब आए ही जब कप्तान ने सार्जेंट को सिर हिलाया और सार्जेंट बोर्ड से दूर चला गया। फौकुहार एक सफल बागान मालिक था, जो दक्षिणी उद्देश्य के प्रति समर्पित था। कॉन्फेडरेट सेना में शामिल होने में असमर्थ, वह कुछ महत्वपूर्ण तरीके से दक्षिण के युद्ध प्रयासों में मदद करने के लिए उत्सुक था। अतीत में एक शाम फौकुहार और उसकी पत्नी अपनी संपत्ति के किनारे पर बैठे थे, तभी भूरे कपड़े पहने एक सैनिक पानी पीने के लिए वहां आया। ऐसा प्रतीत होता है कि सैनिक संघीय सेना से था। जब उनकी पत्नी पानी ला रही थी, फौकुहार ने सामने की खबर मांगी और उन्हें सूचित किया गया कि उत्तरी बलों ने एक और अग्रिम लॉन्च करने की प्रत्याशा में रेलमार्गों की मरम्मत की थी, जो पहले से ही उल्लू क्रीक पुल तक पहुँच चुके थे। सैनिक ने खुलासा किया कि क्षेत्र में उत्तर के प्रयासों में हस्तक्षेप करते हुए पकड़े गए किसी भी नागरिक को फांसी दे दी जाएगी। फौकुहार ने पूछा कि कोई नागरिक किसी प्रकार की तोड़फोड़ का प्रयास कैसे कर सकता है। सैनिक ने उसे बताया कि पिछली सर्दियों की बाढ़ के बाद पुल के पास ढेर हो गई लकड़ी में कोई आसानी से आग लगा सकता है। वह व्यक्ति, जो वास्तव में छद्मवेश में एक उत्तरी स्काउट था, ने अपना पे समाप्त किया और चला गया, केवल एक घंटे बाद विपरीत दिशा में जाने के लिए वहां से गुजरा। हमें फांसी के समय वर्तमान में वापस लाता है। फौकुहार पुल के किनारे से नीचे गिरते ही होश खो बैठता है। वह अपने शरीर में दौड़ने वाली दर्द की धाराओं से जाग जाता है।
एक जोरदार छींटे ने उसे और भी अचानक जगा दिया और उसे एहसास हुआ कि फंदा टूट गया है, जिससे वह नीचे की धारा में गिर गया। फोकोहार को एक प्रकाश टिमटिमाता और चमकने से पहले ही फीका दिखाई देता है, जब वह सतह पर कुछ घबराहट के साथ ऊपर उठता है। उसे डर है कि जैसे ही उसे पानी में देखा जाएगा उत्तरी सैनिक उसे गोली मार देंगे। अपने बंधे हुए हाथों को मुक्त करते हुए, फिर अपनी गर्दन से फंदा उठाते हुए, वह सतह को तोड़ने और हवा का एक बड़ा झोंका लेने के लिए अत्यधिक दर्द से लड़ता है, जिसे वह एक चीख के साथ बाहर निकालता है। फोकोहार पीछे मुड़कर देखता है और देखता है कि उसके जल्लाद आकाश की छाया में पुल पर खड़े हैं। प्रेरी में से एक ने उस पर अपनी राइफल से दो बार फायर किया। फोकोहार बंदूक की दृष्टि से निशानेबाज की भूरी आँख को देख सकता है। फोकोहार फिर लेफ्टिनेंट को अपने आदमियों को गोली चलाने का निर्देश देते हुए सुनता है, इसलिए वह गोलियों से बचने के लिए नीचे गोता लगाता है। वह जल्दी से धातु का एक टुकड़ा निकालता है जो उसकी गर्दन में चिपक जाता है। जैसे ही सैनिक पुनः लोड करते हैं, फोकोहार हवा के लिए वापस आता है और प्रैरी पुल से फिर से गोलीबारी करते हैं। धारा के साथ तैरते हुए फोकोहार को पता चलता है कि गोलियों की बौछार उसके रास्ते में आने वाली है। एक तोप का गोला दो गज की दूरी पर गिरता है। वह खुशी से रोता है और परिदृश्य को देखकर अचंभित हो जाता है। उसे अपने और अपने पीछा करने वालों के बीच और अधिक दूरी रखने की कोई इच्छा नहीं होती है, जब ऊपर से ग्रैपशॉट की एक बौछार उसे जगाती है। वह जंगल में जाता है, सूरज की रोशनी में अपना रास्ता तय करता है और पूरे दिन यात्रा करता है। अपने परिवार का विचार उसे प्रेरित करता है। एक सुदूर सड़क से गुजरते हुए वह सुबह सुबह खुद को अपने घर के गेट पर खड़ा पाता है। जैसे ही वह घर की ओर बढ़ता है, उसकी पत्नी उससे मिलने के लिए बरामदे से नीचे उतरती है। वह उसे गले लगाने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन उसे अपनी गर्दन के पीछे एक तेज झटका महसूस होता है और उसे अपने चारों ओर एक चकाचौंध कर देने वाली सफ़ेद रोशनी दिखाई देती है। तब सन्नाटा और अंधकार उसे घेर लेता है। फोकोहार मर चुका है, उसका टूटा हुआ शरीर वास्तव में उल्लू क्रीक पुल के किनारे से झूल रहा था। ये सब उसके दिमाग की सोच थी कि वह घर गया, अपने परिवार से मिला, जो कि हर इंसान की बहुत गहरी यादें होती हैं। ये अंतिम समय पर चरम सीमा पर होती हैं।